उत्तर प्रदेश के हात्रस में हैवानियत की शिकार होकर दम तोड़ने वाली यूती के पोस्ट मौटम रिपोर्ट आने के बाद एक खुलासा हुआ है इस रिपोर्ट में यूती से रेप की पुस्टी नहीं की गई है जिसे घटना में शामिल आरोपियों को फायदा होगा तो वहीं इधर देश में चल रहे हर बड़े मुद्दे पर अपने लोगगित के जरीए सरकार को जगाने का बीड़ा उठाने वाली नेहा राठोर ने एक गाना अपने फेस्बुक पर शेयर किया है जिसमें उन्होंने लिखा है कि जहाँ खाकी में राज दफनत होई तब उजिया की रामराज है खादी में हवसी लुकात होई तब उजिया की रामराज है जहाँ वदिन ही फुल मतिया है रात होई तब उजिया की रामराज है अरे नैनी के हा सुनैनी के देहिया नोचात होई तब उजिया की रामराज है जाती धारम के जहन्डा लहरात होई तब उजिया की रामराज है अरे रामराज है तो हर कैसन राज है रे परंगदारी आम बात होई तब उजिया की रामराज है रातो रात पीडी ताके लास खुकात होई तब उजिया की रामराज है माई बिटिया बीना छचाना तो होई तब उजिया की रामराज है बाप बेटी जन मावे से डेरा तो हई तब उजिया की रामराज है आपको बता दे कि पिडित यूती ने दम तोड़ने से पहले पुलिस के सामने जो बयान दिया उसके आधार पर दर्ज एफायार में आरूपियों के खिलाफ गैंग रेप की धारा लगाई तो गई है लेकिन अब पोस्ट मॉटम रिपोर्ट में इसकी पूस्टी नहीं होने से कोट में आरूपियों को बढ़त मिलने की आशंका है बहराल रिपोर्ट में मौत की वज़े गले की हड़ी तूटना बताई जा रही है उदर इस मामले पर हातर जिले के एसपी का कहना है कि रिपोर्ट में बलातकार किये जाने की पूस्टी नहीं हुई है उन्होंने ये कहा है कि वे लोग फॉरेंसिक जाच रिपोर्ट का इंतिजार कर रहे है उन्होंने कहा कि प्रिता को अलिगर के जवारला नहरू मेडिकल कॉलेज में भरती कराया गया था वहां के मेडिकल रिपोर्ट में प्रिता के शरीर पर चोटो के निशान को बताया गया है लेकिन जबरन रेप की पूस्टी नहीं हुई है इस वीडियो पर अपने राय अप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर आप हमारे ये वीडियो फेस्बुक पेज पर देख रहे है तो हमारे पेज को लाइक करें और अगर आप हमारे वीडियो को यूटूब पर देख रहें तो हमारे चानल को सब्सक्राइब करें